Hello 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 hello. Last class में कहाँ तक पढ़े थे हम लोग, याद है आपको? इसमें कहीं कोई मैंने छोड़ा था होमवर्क में, देख सकते हैं आप, कौन सा बताइए। इसमें नहीं छोड़ा था, इसमें कोई नौ और दस, चलो आप मिला लेना कि क्या गलत है क्या सही है, ठीक है। ये एज इट इज था या इसमें कुछ लगा था? ऐसे ही था। नंबरिंग आपने इधर से किया है, वन टू थ्री फोर फाइव, ऐसा हो जाएगा। अगर गलत हो या कंफ्यूजन हो तो क्वेश्चन कर लीजिएगा। यहाँ देख लो, टू पर एक मिथाइल है, यहाँ भी एक मिथाइल है, यहाँ भी एक मिथाइल है, तीनों मिथाइल है, तो हो जाएगा two comma two comma four, तीन हो गया तो क्या हो गया ट्राई, और तीनों मिथाइल है तो मिथाइल, पांच कार्बन है तो पेंट, और मेन चेन में सारे सिंगल बॉन्ड है तो ए एन ई, और कोई फंक्शनल ग्रुप नहीं है तो टू डिग्री सफिक्स चाहिए ही नहीं हमें। क्लियर? तो हो गया two two four tri methyl pentane. Clear? हाँ बोलिए, हाँ बोलिए, एक बार फिर से बोलिए आप। मतलब आप ये कह रहे हैं कि दो को दो बार ना लिखे एक ही बार लिखे? हाँ अच्छा, दो दो मिथाइल अलग लिखे और फोर मिथाइल अलग लिखे। हमने क्या पढ़ा था कि अगर एक ही जैसा सब्स्टिट्यूएंट अगर एक से अधिक बार आ रहा है तो उसके लिए डाई ट्राई टेट्रा का प्रयोग करते हैं। आई बात समझ में? तो पोजीशन अलग अलग है, उससे क्या मतलब हुआ? अब जैसे मान लो कि मैं कहूँ इस तरीके से आप क्वेश्चन दे दूँ, एक मिथाइल यहाँ लगा देता हूँ, एक मिथाइल मैं यहाँ लगा देता हूँ, तो इनके पोजीशन अलग अलग है, लेकिन मैं मैं लिखूँगा तो एक ही साथ लिखूँगा, अलग अलग क्यों करूँगा? फिर तो ऐसे सोच के देखो कितना आप नोमेनक्लेचर कर रहे हो या रूल्स बना रहे हो तो चीज़ों को छोटा करेंगे थोड़ा सा। सोच के देखो कि मैं इस चेन को और लंबा कर दूं और फिर छह जगह मैं मिथाइल ऐड कर दूं, तो फिर तो क्या होगा, हर पोजीशन के साथ क्या करना पड़ेगा, इतना मिथाइल, ए मिथाइल, फिर बी मिथाइल, फिर सी मिथाइल, फिर डी मिथाइल, फिर तो डाई ट्राई टेट्रा जो कॉन्सेप्ट है उसका यूज ही नहीं हो रहा है। हर मिथाइल को अलग अलग लिखने का अगर आप यही सोचोगे तो फिर डाई ट्राई टेट्रा का यूज़ कैसे करेंगे, कहाँ करेंगे आप? क्या सिर्फ एक ही कार्बन पे आएगा उसके लिए यूज़ करेंगे? और वो भी अगर करेंगे तो आप मैक्सिमम क्या कर सकते हो, डाई कर सकते हो, ट्राई तो कर भी नहीं सकते आप। सोचो, क्योंकि एक कार्बन में मैक्सिमम आप दो ही मिथाइल लगा सकते हो। अगर वो प्रिंसिपल चेन है तो एक मिथाइल ऊपर एक नीचे, बाकी सिंगल सिंगल रखोगे। बॉन्ड अगर डबल आएगा तो फिर तो मिथाइल कम ही होगा, ट्रिपल आएगा तो कम ही होगा। आई बात समझ में? तो ये ध्यान रखिए आप।
ठीक है। देखो कंफ्यूजन आना लाजमी है, आएगा, आप डिस्कशन भी करो, लेकिन जो रीजन है उसको समझने की भी कोशिश कीजिए और फिर वो गलती दोबारा नहीं दोहराना है। आई बात समझ में? क्लियर? चलिए तो two two four tri methyl pentane, इसमें अगर आप चेन सेलेक्ट करना चाहो तो कौन सा होगा? कोई भी एक सेलेक्ट करोगे, बाकी दो छूटेंगे ही छूटेंगे, तो मैं इसको वन कर देता हूँ, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव। इससे लॉन्गेस्ट चेन कर सकते हैं क्या आप? नहीं। One two three four five, one two three four five, कैसे भी करोगे फाइव कार्बन का ही चेन बनेगा। अब आते हैं सब्स्टिट्यूएंट देख लो, तो ये जो आपको दिख रहा है ये क्या दिख रहा है बता सकते हो? ये इथाइल है, यहाँ पे आपका सी एच टू है, ये आपका सी एच थ्री है, ये आपका सी एच टू है, ये आपका सी एच थ्री है, तो ये भी इथाइल है, ये भी इथाइल है। अब ये तीन पर दोनों ही हैं, तो क्या लिखा जाना चाहिए बताइए आप? Three comma three di ethyl, और पाँच कार्बन की चेन है तो पेंट, और सारे सिंगल बॉन्ड है तो N, three three di ethyl pentane. कितने लोगों का ये दोनों सही था, हाथ उठाएँगे। चलिए बढ़िया, बहुत अच्छा। इसमें कोई छोड़ा था मैंने? ये तो उसी दिन हो गया था। Cyclohexane, cyclopentane, cyclobutane, cyclopropane, clear है? अगर कंफ्यूजन होगा तो आप पूछ भी सकते हो, अदरवाइज ये तो हो ही गया था। आगे देख लो, इसमें कोई अगर छोड़ा था मैंने तो पूछिए। कौन सा? बीस नंबर, बाकी सब हो गया था टोटल। अच्छा उन्नीस और बीस, तो चलिए पहले उन्नीस पे आ जाते हैं फिर बीस पे। तो उन्नीस क्या दिख रहा है आपको? देखो यहाँ पे सिंगल बॉन्ड है, इधर भी सिंगल बॉन्ड है, तो आप एक मेन चेन सेलेक्ट कर लीजिए, वन टू ये थ्री, और यहाँ पे क्या कर लो ये फोर, सही है। एक टू वे मिथाइल दिख जाएगा, एक थ्री वे मिथाइल दिख जाएगा। तो क्या करोगे, two comma three di methyl, चार कार्बन की चेन है तो क्या हो जाएगा, ब्यूटेन। आई बात समझ में? ये कितने लोगों का सही है? अच्छा इसमें कितने लोगों ने दो कार्बन का चेन बनाया? आप लोगों को क्या लगा ये सब सब्स्टिट्यूएंट की तरह ट्रीट हो रहे हैं? लॉन्गेस्ट कार्बन चेन सेलेक्ट करना है। मुझे लगा कि आप लोग ये कर सकते इसलिए पूछा भी, तो वैसे मत करिए। एक एंड से शुरू करोगे दूसरे एंड तक कार्बन का चेन सेलेक्ट करना है तो लॉन्गेस्ट होना चाहिए। तो ये कैसे दो होगा, यहाँ से चलो यहाँ पे आ जाओ, यहाँ से चलो यहाँ पे आ जाओ, तो इसमें लॉन्गेस्ट जो चेन है वो चार कार्बन का है। कंप्लीट किया जाए तो उन्नीस हो गया, बीस पे आ जाते हैं। चलो इसमें क्या दिख रहा है ये बता सकते हो क्या है? मिथाइल है। इसमें मेन चेन पेरेंट चेन कौन हो जाएगा? प्रिंसिपल चेन ये हो जाएगा। अरे बोलो, साइक्लोहेक्सेन वाला।
सबसे पहले सब्स्टिट्यूएंट लिखा जाए, ये बेसिकली इसका पोजीशन तो वन ही दे सकते हो आप, और बाकी two three four five six किधर से भी कर लो, अभी तो कुछ ज़्यादा है नहीं। Two three four five six, तो वन पे क्या लिख दो, मिथाइल, वन पे मिथाइल। अब बोलिए साइक्लो, वेरी गुड। और बताओ, छह कार्बन है तो हेक्स, और इन सब में सिंगल बॉन्ड है तो ए एन ई, तो हो जाएगा वन मिथाइल साइक्लो हेक्सेन। और ऐसे केस में आप चाहो तो वन हटा भी सकते हो, सही बात समझ में? ये कभी कभी आपके दिमाग में होना भी चाहिए, क्योंकि कई बार जो क्वेश्चंस आएगा वहां पे हो सकता है ये ना हो, तो फिर आप कहेंगे सर पोजीशन नहीं दिखाया गया है। तो एक बात बताओ, पोजीशन नहीं दिखाया गया इसका मतलब है वो वन पे है, हमेशा ध्यान रखिएगा। अगर पोजीशन नहीं दिखाया गया है तो वन पे है, तो वन वाला पोजीशन हमेशा इग्नोर नहीं कर सकते आप, कहाँ करना है कहाँ नहीं करना है इसका भी एक आपको एक आकलन होना चाहिए। जैसे यहाँ पे हटा दोगे तो मान लो कि मैं आपको बोला फिर से वापस कि सिंपल ऐसे सोचो, मैं आपको कहूँ कि यही बनाना है, मिथाइल साइक्लो और पेंटेन, ऐसे मैं आपको एक नाम दे रहा हूँ और कह रहा हूँ कि बताओ इसका स्ट्रक्चर। तो पहले आप उल्टा इधर से आते हैं, तो पेंट है तो पांच कार्बन का चेन बनाओगे, साइक्लो पेंट है तो पांच कार्बन का आप बना लो वैसे, एक दो तीन चार पांच कार्बन है। अब आप कोई कहेगा कि मिथाइल है तो methyl as a substituent two degree prefix की जगह पे है, तो इसके साथ सब्स्टिट्यूएंट की तरह ट्रीट होगा। तो जिसे ना मिथाइल जोड़ने जाओगे तो कोई कहेगा हम यहाँ जोड़ेंगे, कोई कहेगा हम यहाँ जोड़ेंगे, तो भाई अब कहीं जोड़ लो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। सही बात समझ में? ठीक है, किसी ने यहाँ लगा दिया तब भी सही है, यहाँ लगा देता तब भी सही था। फिर वापस आप नामकरण करके देख लो, सबका सेम होगा, वन मिथाइल पेंटेन। सही बात समझ में? तो आप अगर नाम से फिर स्ट्रक्चर बना रहे हो तो सबका अगर सेम आ रहा है, एक जैसा आ रहा है, सही बात समझ में, ठीक है, तो समझ लो कि वो क्या है, सही है। तो वहां पे आप इग्नोर कर सकते हो, तो यहाँ पे आप चाहो तो वन आप हटा भी सकते हो। और बताइए, इक्कीस बाईस हो गया था इसमें, चलो आगे, इसमें कोई छूटा था? चौबीस, ट्वेंटी फोर, चलो तो इसमें कर लेते हैं। किधर से नंबरिंग करना चाहिए बताइए? पेरेंट चेन तो यही हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा। नंबरिंग कहाँ से करना चाहिए बता सकते हैं आप लोग? मुझे लगता है यहाँ से कर देना चाहिए, ब्रोमीन से, सही है। One two three four five six, इससे लोएस्ट सेट हम लोग नहीं बना सकते, आई बात समझ में? तो लोएस्ट लोकेंट सेट पहले बनाते, यही बेटर है। तो नाम लिखा जाए, बताइए सबसे पहले किसका लिखा जाए अल्फाबेटिकल ऑर्डर में? तो ब्रोमीन का, तो क्या लिखा जाए? One bromo, one bromo, two chloro, one bromo two chloro, four पे फ्लोरो, उसके बाद बोलिए हाँ साइक्लो छह कार्बन है तो हेक्स और सारे सिंगल बॉन्ड है तो N. One bromo, two chloro, four fluoro, cyclohexane. पच्चीस हो गया था। आगे छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, देख लीजिए। ये बातचीत बाकी था? अच्छा चलो, बचा हुआ था ना ये? आगे बढ़े इसमें। चलो, इसमें नंबरिंग कहाँ से किया आपने? ये देखो, ये आपका मिथाइल है, ये मिथाइल है, ये देखो, ये भी मिथाइल है, दिख रहा है आप लोगों को? तो चलो, यहाँ पे नंबरिंग वन देना बेटर होगा। इसको आप टू दे दीजिए, ये रहा थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स। कितने लोगों का नंबरिंग ऐसा है? हाथ उठाओ। चलो, इसे कुछ अलग किया तो आपने क्यों किया? आप कारण बताइए। अगर आपने किया है या कुछ बताना चाहते हैं तो बोल सकते हैं कि आपने अलग क्यों किया, कैसे किया। अलग है तुम्हारा? है? ये बना ही नहीं हो। अच्छा तो क्या लिखे बताइए? पहले मिथाइल का लिखा जाए नाम कि इथाइल का? लिखा तो पहले इथाइल जाएगा, पहले ई आता है फिर एम आता है। क्या? अच्छा इथाइल नहीं है? ओ ओ ठीक है, मुझे लगा यहाँ से ऐसे कुछ बेंड वगैरह ऐसा कुछ हल्का सा समझ में आ रहा था। खैर कोई नहीं, सब मिथाइल ही है तो, तो अच्छी बात है फिर। वन टू फोर, तो one comma two comma four tri methyl cyclo, कितना कार्बन है? छह है ना, तो हेक्स और सारे सिंगल बॉन्ड है प्रिंसिपल चेन में तो ए नहीं, तो हो गया one two four tri methyl cyclohexane. Clear है? आगे बढ़े, चलिए। ये तो मैंने कराया था और ये होमवर्क दिया था, क्या आप लोगों ने इसका नामकरण? चलो पहला पॉइंट क्या बताया था मैंने, बताओ। सबसे पहला पॉइंट क्या बताया था? ये आपका प्रिंसिपल चेन है, one two three four five six seven eight nine, longest chain principal chain यहाँ पे हो जाएगा। फंक्शनल ग्रुप तो है नहीं, मल्टीपल बॉन्ड है नहीं, तो सीधे लॉन्गेस्ट चेन पे आप आ सकते हो। सही है, क्लियर? तो ये आपका हो गया प्रिंसिपल चेन। प्रिंसिपल चेन से जुड़ा हुआ सब्स्टिट्यूएंट हो गया। यहाँ पे जो साइड चेन या सब्स्टिट्यूएंट जो आपको दिख रहा है ये अपने आप में अच्छा खासा बड़ा है। जब साइड चेन बड़ा होने लगता है तो उस केस में हम क्या करते हैं कि जो प्रिंसिपल चेन से जो कार्बन जुड़ा होता है उसको आप नंबर वन दे दो। तो वन एक्चुअली आप इधर कर चुके होते हो तो वन डैश लगा दो, पहले भी ये बात बताया मैंने, तो वन डैश कर दो। अब इस यहाँ से शुरू करो और इस साइड चेन के अंदर लॉन्गेस्ट चेन या फंक्शनल ग्रुप या जो तरीके बताए गए हैं प्रिंसिपल चेन के लिए वो सारे चीजें यहाँ अप्लाई होंगे। तो यहाँ वन डैश, यहाँ पे आ जाएगा ये टू डैश, यहाँ पे आ जाएगा ये थ्री डैश। क्लियर? अब इसके अंदर आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे ये क्या आपको दिख रहा है, मिथाइल। यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, मिथाइल। तो क्या लिखना है, वन डैश सबसे पहले क्या लिखते हैं? सोचो two degree prefix two degree prefix किसके लिए आता है? सब्स्टिट्यूएंट के लिए। तो सब्स्टिट्यूएंट के अंदर सब्स्टिट्यूएंट आई बात समझ तो आपको मैं जब भी बता रहा हूँ ये तो ये भूल जाओ थोड़ा देर के लिए। अब ऐसे सोचो कि ये वाला आपका प्रिंसिपल चेन है। ये one two one dash two dash three dash ये प्रिंसिपल चेन है। ये साइड चेन बन गया तो side chain two degree prefix में तो सबसे पहले उसको लिखेंगे। उसके बाद क्या आता है? वन डिग्री प्रीफिक्स उसके बाद वर्ड रूट तो वो सारी चीज़ें आपको फिर यहाँ अप्लाई करना है, इसके लिए अप्लाई करना है। आई बात समझ में? तो सोचो, सबसे पहले इसमें सब्स्टिट्यूएंट दिख रहा है तो इसके लिए टू डिग्री प्रीफिक्स तो ये वन डैश पे, ये भी वन डैश पे है तो one dash comma one dash di methyl अब इस सब्स्टिट्यूएंट के अंदर या इस पेरेंट चेन के अंदर कोई साइक्लिक है? नहीं, ये जो आपको दिख रहा है, जिस सब्स्टिट्यूएंट के अंदर आपने पेरेंट चेन बनाया है, क्या वो साइक्लिक है या असाइक्लिक है? असाइक्लिक है, ये तो ओपन है ना भाई। अगर ये ओपन है तो क्या करोगे इसके लिए? कुछ नहीं यूज़ करना है। अरे ओपन होता है तो उसके लिए कुछ यूज़ करते हो आप? नहीं करते हो ना। ओपन चेन के लिए कुछ करते हैं क्या? नहीं करते हैं ना। हाँ ठीक से तो नहीं करेंगे। उसके बाद क्या आता है बताओ? वर्ड रूट। तो इसमें कितने कार्बन आपको दिख रहे हैं? तीन। तो मिथ इथ प्रोप, तो लिखो फिर प्रोप। उसके बाद बताओ वन डिग्री सफिक्स जो बताया इसके अंदर कि चेन कैसा है, तो क्या बताया गया था कि वाई एल लगाना है। फ़िलहाल तो आपको ये बताया गया वाई एल। अभी इसमें डबल होगा तो कब, यहाँ डबल होगा तो कब, वो सब बताऊँगा आगे। अभी आपको क्या बताया गया? वन डिग्री सफिक्स होगा तो वाई एल लगाना है। तो क्या बना? वन डैश वन डैश, सोचो, डाई मिथाइल प्रोपाइल। क्लियर? अब बताओ, ये तो हो गया, इसका पूरा कंप्लीट नामकरण हो गया। अब ये कितने नंबर पे है? तो एक दो तीन चार पांच, इधर से एक दो तीन चार पांच, इधर से भी पांच पे आ रहा है, इधर से पांच पे ही आ रहा है। तो जिस दिन लिखा जाएगा इसका नामकरण ऐसे लिखा जाएगा कि मेन चेन जो है उसमें पांच नंबर कार्बन पे ये सब है, इतना है। आई बात समझ में? उसके बाद अगर इसका पूरा नाम लिखना भी चाहते हो तो आप लिख सकते हो। ये आपका कंप्लीट अगर इसका नामकरण हो गया, ये पांच नंबर कार्बन पे है तो लगा दो, और मेन चेन में कार्बन आप काउंट कर लो कितना है। इसमें देखो कितने हैं, नौ। अरे वन डिग्री प्रीफिक्स तो गायब हो गया ना, क्योंकि इसके अंदर कोई साइक्लिक तो है नहीं, तो कहाँ जाओगे? नौ। और नौ के लिए कितने क्या यूज होता है? नॉन। हर जगह सिंगल वन है तो क्या यूज करोगे? एन। तो नॉन एन नॉन एन ऐसा हो जाएगा। अभी तक कितने लोगों को सब समझ में आया है? हाथ उठाओ। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। ये वाला आपने किया, होमवर्क कंप्लीट किया। चलो इसका मैं वन बाई वन करके एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। फिर जो है सो कि हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। क्योंकि इसमें देखोगे तो कुछ कंडेंस फॉर्म में लिखा गया है। जैसे ये देखो सी टू एच फाइव है, सी टू एच फाइव है। हालांकि ये क्वेश्चन शायद हमने किया भी है, अगर सही से आपको याद हो। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन यही था। अरे इथाइल ई टी लिखा था मैंने कहीं? नहीं लिखा था। तो ये इथाइल ही तो है C two H five, C H two C H three ऐसे खुलेगा ये, C H two C H three ये भी खुलेगा। आई बात समझ? इस, इसमें अगर करना चाहते हो तो करो।
वन बाई वन कर देता हूँ, ठीक है? क्या लिखोगे बताओ? C H three C H two C ऊपर एक लगा हुआ है ऐसे सी एच थ्री फिर यहाँ पे सी एच ध्यान देना वहाँ पे ऊपर सी टू एच फाइव है तो ये C H two C H three ऐसे खुलेगा। ऊपर भी ले आ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर यहाँ पे सी टू एच फाइव है तो सी एच टू ये आपका सी एच थ्री नीचे बताओ, यहाँ पे सी एच टू है, ये सी एच टू है और फिर ये सी एच थ्री भाई साहब यहाँ पे लॉन्गेस्ट चेन है, क्योंकि कोई फंक्शनल ग्रुप नहीं है। तो ढूंढो लॉन्गेस्ट चेन कौन सा है? एक, दो, तीन, चार, पाँच छः और सोचो कुछ बड़ा इससे। एक, दो, तीन, चार, पाँच छः एक, दो, तीन, चार, पाँच छः ये तो क्या आ रहा है बताओ? कौन सा? ये वाला क्या? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। ये वाला। ये सबसे लॉन्गेस्ट हाँ बोलो। कुछ छूट गया क्या? अच्छा एक यहाँ भी है। ओहो हो। कौन है आप लोग का इतना शोर मचा रहे हैं? सी एस टू यहाँ पे था ना? C S two C S two C S three हाँ अच्छा हुआ भूकंप नहीं आया ना। हाँ तो अब बताओ पेरेंट चेन यही हो जाएगा क्या? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। इससे बड़ा तो कुछ दिख नहीं रहा है। हाँ? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। अच्छा ऐसे जाओ या फिर ऐसे जाओ, दोनों में से कोई कर सकते हो, ठीक है? तो ऐसे मैं इसको कवर कर देता हूँ, जो है हमारा, क्या बोलते हैं इसको, कर लो ऐसे। अब बताओ सब्स्टिट्यूएंट कितने बने? रिलैक्स, घबराना मत। सब्स्टिट्यूएंट कितने बने? एक, दो, तीन। साइड चेन तीन बने ना, लेकिन इसको सेलेक्ट करके देखो तो कितने बन रहे हैं? तीन ही बनेंगे क्या? अगर इसको पेरेंट चेन सेलेक्ट करोगे तो एक यहाँ बनेगा, एक यहाँ, एक यहाँ, तीन ही तो बनेगा। तो फिर बराबर बनना है तो फिर कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर उसको सेलेक्ट करने से साइड चेन अगर ज़्यादा बनता तो वो प्रिंसिपल चेन सेलेक्ट करते। रूल याद है ना? ज़्यादा हाईएस्ट, याद है? हाईएस्ट नंबर, हायर नंबर में होने चाहिए। क्या? फंक्शनल ग्रुप, मल्टीपल बॉन्ड, वो लेंथ, साइड चेन, याद आया? ठीक है, ये ऑर्डर याद है? पहले क्या था बताओ? बॉस, फंक्शनल ग्रुप अधिक से अधिक संख्या में मिले। दूसरा मल्टीपल बॉन्ड अधिक से अधिक संख्या मिले। तीसरा लेंथ ऑफ कार्बन चेन, यानी कार्बन बड़ा होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद साइड चेन, और साइड चेन मतलब क्या है? उसकी संख्या अधिक से अधिक होनी चाहिए। उस तरीके से प्रिंसिपल चेन सेलेक्ट किया जाता है। तो अब नंबरिंग कर लेते हैं। तो नंबरिंग किधर से किया जाए सोचो। वन टू थ्री फोर पे आ रहा है, इधर वन टू थ्री पे ही आ रहा है, तो नंबरिंग तो इधर से ही सही लग रहा है। तो वन टू, ये थ्री, ये आ गया फोर, यहाँ पे फाइव, ये सिक्स और ये सेवन। ये देखना ध्यान से, C H two C H three ethyl है, ये ये भी इथाइल है, और ये क्या है? मिथाइल है। तो दो इथाइल है, एक मिथाइल है। ई से शुरू होता है पहले इथाइल, तो पहले ई का लिखो, तो थ्री पे और थ्री पे और फोर पे, तो क्या लिखा जाएगा?
Three comma four di ethyl आगे बोलो। फोर पे एक मिथाइल है तो फोर पे मिथाइल और मेन चेन में कितने कार्बन आए हैं? सात। तो सात के लिए क्या यूज़ करते हैं? हेप्ट। और उन सब में सिंगल बॉन्ड है, सारे कार्बन का नेचर, सारे कार्बन सिंगल सिंगल बॉन्ड से जुड़े हैं तो ए नहीं लगा दो। तो four, three, four di ethyl four methyl क्या हो जाएगा? हेप्टेन। चलो, ये थ्री नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। ये क्या कह रहा है देखो, ये रहा सी एच थ्री यहाँ पे है, देखो ये सी है ना एच ऊपर निकाल दिया गया, लेकिन है ये क्या? सी एच ये नीचे सी टू एच फाइव है तो सी टू एच फाइव है इसका मतलब सी एच टू और फिर इसको ऐसे आप ओपन कर सकते हो सी एच थ्री फिर आगे आ जाओ, यहाँ पे कार्बन है, नीचे इससे एक मिथाइल ऐसे सी एच थ्री नीचे है, फिर यहाँ पे आपका ये क्या है? सी एच थ्री ऊपर देखो सी फोर एच नाइन है तो सी फोर एच नाइन का मतलब क्या हुआ, समझ रहे हो? वो भी अल्काइल ही है, चार दूना आठ एक नौ तो C H two C H two करके खोलते जाओ तो एक सी एच टू फिर दूसरा सी एच टू फिर तीसरा सी एच टू और फिर चौथे में आके सी एच थ्री लगा दो। चार कार्बन और हाइड्रोजन काउंट करो। हाँ बोलो, कुछ कहना चाहते हो? बोलिए कौन सा? एक कार्बन से, एक कार्बन से तीन मिथाइल, ऐसे? आप ये कह रहे हो? अच्छा एक बात बताओ, अगर इस कार्बन से हम लोग जो है सो कि अगर तीन मिथाइल ऐड करें तो फिर इसका क्या हाल होगा? अच्छा समझ गया समझ गया। आप तो ये कह रहे हो फिर, ये ऐसे होना चाहिए। अच्छा चार कार्बन और तीन त्री का नौ हाइड्रोजन। अच्छा ऐसे दिमाग में आ रहा है। तो देखो, अगर ऐसा दिमाग में आ रहा है कि ये स्ट्रक्चर क्यों नहीं हुआ तो ये स्ट्रक्चर इसलिए नहीं हुआ क्योंकि अगर मैं इसी सी फोर एच नाइन को अगर यहाँ पे कार्बन दिया हुआ है और मैं ऐसे लिखता सी और फिर ऐसे लिखता सी एच थ्री का होल थ्राइस ऐसे तो ये स्ट्रक्चर में अगर ओपन करता, यहाँ पे कितना देखो, कार्बन कितना है काउंट करो, तीन कार्बन इसमें आएगा और एक कार्बन यहाँ पे कितना हुआ, चार, और हाइड्रोजन कितने हुए, नौ। तो अभी भी चार कार्बन और नौ हाइड्रोजन है। तो अगर यही चीज़ में ऐसे दिया होता तो ये ऐसे ओपन होता। आई बात समझ लेकिन अगर ये ऐसे दिया हुआ है तो अल्काइल का जो जनरल फॉर्मूला होता है, अल्काइल का वो क्या होता है, bond C N S two N plus one. आई बात समझ? तो जब भी ऐसे दे हम लोगों का कि आप सी टू एच फाइव या सी फोर एच नाइन ऐसे मतलब कार्बन को एक साथ करके, तो आप उसको सिंगल बॉन्ड से ऐसे एक्सप्लेन करते जाओ, एक्सपेंड करते चले जाओ। आई बात समझ? हाँ ऐसे दिया होता तो इसको मैं ऐसे ओपन करता।
तो अब जो है सो कि यहाँ पे ये सी फोर एस नाइन हो गया, और कुछ छूटा है क्या? नहीं। तो मुझे लगता है कि लॉन्गेस्ट चेन आपको दिख रहा होगा। मैं नंबरिंग कर देता हूँ, आपको दिख जाएगा। देखो one two three four five six seven eight इससे बड़ा तो कुछ नहीं दिख रहा मेरे को। हाँ? आपको दिख रहा है क्या? इससे बड़ा तो नहीं दिख रहा है। तो अब सवाल है कि नंबरिंग उधर से कि इधर से? मुझे लगता है इधर से ही ठीक रहेगा। यहाँ तीन पे ही मिल जाएगा ना। वन टू थ्री थ्री पे ही मिल गया। एक सब्सटीट्यूएंट साइड चेन फोर आ गया ये। ये फाइव सिक्स सेवन एट करो आप। नाम लिखो। देखो कहाँ कहाँ है। एक ये बचा साइड चेन बना, एक यहाँ बना है, एक यहाँ बना है और सबके सब क्या है? मिथाइल है। तो अच्छी बात है फिर तो। थ्री पे है, फोर पे दो है तो क्या लिख दो? थ्री कॉमा फोर, फिर कॉमा फोर, कितना हो गया? ट्राई मिथाइल। आठ कार्बन है तो ओ सी टी सारे सिंगल बॉन्ड से हैं तो ए नहीं, खत्म। किया जाए। ये पढ़े हो आप? नॉर्मल ब्यूटेन, आइसोब्यूटेन, ये मिला है? तो जनरली जो आप ये सवाल पूछ रहे हो ना कि क्या बोलते हैं sir C four S nine या आ, क्या बोलते हैं, जैसे मान लो कि मैंने लिखा सी थ्री एच सेवन लिखा, ठीक है, तब इसके और भी स्ट्रक्चर पॉसिबल हैं। कोई बच्चा कहेगा सर हम इसको ऐसे दिखाएंगे, C H sorry C H two C H two C H three, देख लो इसमें तो तीन कार्बन दिखेंगे, दो दो चार तीन सात हाइड्रोजन दिखेंगे। लेकिन कोई स्टूडेंट मेरे को आगे बोले सर हम इसको ऐसे दिखाएं तो कोई आपको प्रॉब्लम, ऐसे दिखाएं तो ये सी एच थ्री, ये सी एच थ्री, ये सी एच, ये सिंगल, तो अब तो ये भी सही है, है कि नहीं? तो जनरली होता क्या है कि जब ऐसे आपको दिया जाए, इस तरीके से दिया जाए, जैसे bond C H C three H seven या bond C four S nine या bond C two H five, तो ये नॉर्मल होते हैं, नॉर्मल कहलाता है। जैसे होता है कि normal pro, propyl, normal butyl, normal pentyl, फिर होता है आइसोप्रोपाइल, आइसोब्यूटाइल, आइसोपेंटाइल, फिर उसके बाद आएगा टर्शियरी ब्यूटाइल, टर्शियरी पेंटाइल, वैसे नियोपेंटाइल, ऐसे अभी आएगा, ठीक है। तो जब ये लिखा जाएगा तो उसके हिसाब से स्ट्रक्चर कैसा होगा हम उसको अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। लेकिन अगर ऐसे ही लिखा गया है सी फोर एस नाइन तो वो नॉर्मल है, और नॉर्मल में हमेशा स्ट्रेट एक्सपेंड करते हैं। क्लियर? किसी का भी हो, वो चाहे इथाइल, प्रोपाइल, ब्यूटाइल, पेंटाइल, किसी का भी हो, जब भी नॉर्मल ये रहेगा तो नॉर्मल समझना है, और नॉर्मल का मतलब उसको सीधे करना है।
जैसे अगर यहाँ पे मैं आपको दे दूँ एक एग्जांपल, वैसे सीधे बोल दूँ कि जैसे सी फोर एच नाइन यहाँ पे नहीं है, मैं आपको बोलूँ कि सी फाइव है और ये ग्यारह कर दो, इसका क्या मतलब है? ये नॉर्मल पेंटाइल है और इसको जब भी एक्सपेंड करेंगे, अगर कुछ इसका नामकरण ऐसे आइसो नियो करके नहीं दिया है तो मैं ऐसे ही एक्सपेंड करूंगा, bond C S two C S two C S two C S two करते जाऊंगा, चार सी एस टू लगाऊंगा और अंत में क्या लगा दूंगा, सी एच थ्री, ऐसे एक्सपेंड करूंगा। आई बात समझ में? हाँ, अब एक और चीज बच जाता है कि जब क्वेश्चन में दिया ही हो, जैसे ये तो हो गया होगा ना अब आपका, हाँ जैसे क्वेश्चन अभी देख लो, जस्ट नीचे एक क्वेश्चन दिया हुआ है, ये वाला देखो फाइव नंबर, तो जैसे ये क्वेश्चन आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये वाला क्वेश्चन देखो, तो यहाँ आप इस वाले पोर्शन को थोड़ा गौर करो, इस पर ध्यान दो, दिख रहा है आपको कुछ यहाँ पे, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये दिख रहा है, क्या लग रहा है? यहाँ जो कार्बन है उससे नीचे ये सी दिया और फिर ऐसे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, सी एच थ्री का होल थ्राइस। तो इसको अगर मैं एक्सपेंड करूंगा ना तो यहाँ पे कार्बन है और इस कार्बन से सी एच थ्री जो है ना ये तीन है, तो इसी कार्बन से मैं तीन सी एच थ्री ऐड करूंगा, इसी कार्बन से मैं तीन सी एच थ्री ऐड करूंगा, ये ऑलरेडी मेरे को बता रहा है। आई बात समझ में? कोई दिक्कत? तो ऐसे दिया होगा तो ऐसे कर लेंगे, ठीक है, और वैसे दिया होगा तो उसका क्या मतलब है, नॉर्मल है, और नॉर्मल को हमेशा सीधे एक्सपेंड करेंगे। क्लियर? चलो, तो मुझे लगता है ये हो भी जाएगा, ये वाला कर लोगे आप लोग। अगर प्रॉब्लम होता भी इसमें तो यहीं पे होता, बाकी आप ठीक कर लोगे। ये सब मैंने कंडेंस फार्मूला में पहले ही पढ़ाया है, अगर आप शुरू का क्लास याद करो सही से तो सब मैंने बताए हैं, बशर्ते आपको सही से वो करने आना चाहिए, ठीक है। तो इसी दिन रात के लिए बताया गया था कि आप कर लेंगे। यहाँ पे आ, ये भी ठीक है, ये भी आसान है, आप करना, दिक्कत होगा तो फिर पूछना, ठीक है। हम्म, इसमें से मैं आपको एक दो कहो तो बता देता हूँ कि ये कल क्वेश्चन मैंने समझाया था, आपने ट्राई किया, ये क्वेश्चन क्या कह रहा है। चलो पहला क्वेश्चन ही करते हैं। कह रहा है what is wrong with the following names, मतलब ये जो नाम लिखे गए इन सब के साथ क्या गलत हो रहा है, नाम सबके साथ क्या गलत हो सकता है, है कि नहीं? नाम नाम होता है, भले जो भी रख दिया गया। तो पहला नाम है वन वन डाईमिथाइल पेंटेन, जगह है क्या? नहीं है। वन वन डाईमिथाइल पेंटेन, ठीक है भाई, पहले लिख लेते हैं आप जो कह रहे हो। चलो वन कॉमा वन क्या लिखा गया था, डाई मिथाइल पेंटेन। तो ये भाई साहब जो कह रहे हैं ना, इनके हिसाब से पहले स्ट्रक्चर बनाकर देखते हैं कि क्या मतलब है। तो देखो नाम से स्ट्रक्चर कैसे बनाते हैं, तो आप नाम क्या बोलते हैं उसको, नाम से अगर आपको स्ट्रक्चर बनाने आता है या स्ट्रक्चर बनाने से नाम आप लिख रहे हो तो दोनों एक दूसरे के बस ऑपोजिट है, बस देखने आना चाहिए। तो फिर आपको ये नहीं सिखाया जाएगा, मतलब ठीक है उसके कुछ रूल्स होते हैं, लिखवाया जा सकता है, लेकिन फिर वही टाइम वेस्टिंग है। अगर आपको अच्छे से ये पता है कि स्ट्रक्चर से नाम कैसे लिख रहे हो तो फिर वहां से रिवर्स आपको आना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि जो पेरेंट चेन होता है, प्रिंसिपल चेन होता है, उसमें कितने कार्बन है। तो आप बार बार देख रहे हो कि कहाँ आता है वो, वर्ड रूट में आता है। वर्ड रूट कहाँ लिखते हो आप, ये सब पता है आपको कि पहले वन टू डिग्री प्रीफिक्स लिखते हो, फिर वन डिग्री प्रीफिक्स लिखते हो, फिर आप वर्ड रूट लिखते हो, फिर आप वन डिग्री सफिक्स लिखते हो, फिर टू डिग्री सफिक्स लिखते हो। तो ये जो रूल्स आपको पता है, तो सबसे पहले पकड़ना है वर्ड रूट को। क्या पकड़ना है? इसमें वर्ड रूट आपको दिखना चाहिए। कौन सा दिख रहा है? पेंट। ये दिख रहा है आपको? तो अगर पेंट दिख रहा है तो पेंट कितने कार्बन के लिए यूज होता है? पांच। तो सीधा आपको पहले क्या करना है, पांच कार्बन एज ए स्ट्रेट बनाना है। क्वेश्चन यही उल्टा दिया होता और नामकरण करना होता तो वो अपने हिसाब से टेढ़ा मेरा करके कैसे भी दे, लेकिन हमको जब बनाना होगा तो हम अपना स्ट्रेट ही बनाएंगे। सही बात समझ में? ठीक है। तो पांच कार्बन हमने ले लिए, दो दो चार, एक और बढ़ा लेते हैं भाई, पांच करना है ना, गिनती ठीक होनी चाहिए। एन ए एन ई लगा है तो सोच के देखो वर्ड रूट के साथ जो वन डिग्री सफिक्स लगता है उसका क्या पहचान था, आइडेंटिफिकेशन क्या दिया गया था कि जो प्रिंसिपल चेन में जो कार्बन कार्बन होते हैं उसके बीच का बॉन्ड, तो ए नहीं लिखा गया, मतलब ये सारे कार्बन के बीच जो बॉन्ड है वो क्या है, सिंगल है। तो पहले तो आप ये कनेक्ट कर दो, क्लियर। उसके बाद तो इसकी कहानी यहाँ पे आ गई। अब सोचो ये क्या आ गया, डाई मिथाइल, और इसका पोजीशन दे रहा है वन वन, मतलब जो पहला कार्बन है उस पर दो मिथाइल लगा है। अभी आपको समझ में आ रहा होगा कि पोजीशन दो बार दिखाने का क्या मतलब है, डाई का क्या मतलब है। अगर नहीं वैसे करोगे तो फिर पकड़ में ही नहीं आएगा। आई बात समझ में? या बहुत लंबा नाम लिखने का भी कोई फायदा नहीं है। तो वन वन जो है सो कि यहाँ पे इसका मतलब है कि एक मिथाइल यहाँ पे लगा दो। अब कोई कह रहा हो सर यहाँ नहीं, हम यहाँ पे नहीं कर सकते, करिए, कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पे आप वन इसको मान सकते हो या इसको मान सकते हो, ठीक है। तो वन पे मैंने मिथाइल लिख दिया, फिर दूसरा है वहां भी मैंने लिख दिया methyl, C H three C H three. अब कुछ है क्या इसमें? वन वन डाई मिथाइल हो गया, पेंट कह रहा था पांच कार्बन, हर कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड डालना था, डाल दिया हमने। अब बाकी जो बॉन्ड है वो आपको हाइड्रोजन से पूरा करना है। ये तीन बॉन्ड बना रहा है तो एक हाइड्रोजन दे दो, ये दो बना रहा है दो हाइड्रोजन दे दो, दो बॉन्ड बना रहा है दो हाइड्रोजन दे दो, दो बॉन्ड बना रहा है दो और दे दो, एक बना रहा है तीन हाइड्रोजन दे दो, बन गया, खत्म। लेकिन वापस आप इसका, इसका फिर से अब मैं आपको दे दूं एज ए क्वेश्चन कि इसका IUPAC NOMENCLATURE करो। तो अब अगर ये नाम सही था तो फिर से मैं इसका नामकरण करूं तो यही आना चाहिए। आई बात समझ में? तो अब अगर मैं इसका नामकरण करने जाऊं तो जो हमने रूल्स पढ़े हैं, तो हमने रूल्स तो पढ़े हैं कि सबसे पहले लॉन्गेस्ट चेन सेलेक्ट करेंगे। तो भाई लॉन्गेस्ट चेन सेलेक्ट करेंगे तो हम तो ऐसे करेंगे, सोच के देखो, हमारा जो लॉन्गेस्ट चेन होगा वो क्या है, पांच कार्बन का होगा ही नहीं, कितने कार्बन का होगा, छह कार्बन का होगा। देखो सही से, नहीं आ रहा समझ में? तो यहाँ पे अब मैं अगर नंबरिंग शुरू करूंगा तो यहां शुरू करूंगा, one two three four five six. Clear है आपको?
तो क्या कर सकते हो आप बताओ। अब इसके अनुसार मैं नाम लिखूं अपने अकॉर्डिंग तो क्या होगा? टू पर मिथाइल और मेन चेन में कितने कार्बन आ गए? हेक्स और सारे सिंगल वन है तो क्या होंगे? आई बस वन तो जो क्वेश्चन दिया गया था, वो दिया गया वन वन डाई मिथाइल पेंटेन ठीक? अब बोला इस नाम के साथ क्या गलत है? तो आप उसका स्ट्रक्चर बनाओ, जैसे कह रहे हैं वैसे आप करो। जैसे स्ट्रक्चर बनाओगे, फिर से उसका अपना जो रूल्स पड़े उसके हिसाब से नामकरण करिए, आपको दिख जाएगा क्या गलत हो रहा है। आई बात समझ में? तो किसके हिसाब से? इसके हिसाब से स्ट्रक्चर सही है? नहीं, आप देखो, अब पूछ रहे हैं कि क्या गलत है इस नाम के साथ तो गलत ये है कि आप खुद ही सोचो ना, थोड़ा दिमाग लगाओ। आप किसी कार्बन के वन पर मिथाइल लगा रहे हो तो आपका दिमाग नहीं कह रहा है कि जब जो पहला कार्बन होगा उसे मिथाइल लगाइएगा और लॉन्गेस्ट चेन सेलेक्ट करना होता है तो आप उसके वहाँ तक नहीं चले जाइएगा। इसका क्या मतलब है कि वन में मिथाइल आप नहीं लगा सकते भाई, गलत बोल रहे हो आप। आप सोचो, जब भी आप नेमिंग करने जाओगे तो प्रिंसिपल चेन को लॉन्गेस्ट सेलेक्ट करोगे, फाइनली आप लॉन्गेस्ट पे जाओगे ही जाओगे। तो लॉन्गेस्ट पे अगर जा रहे हो और मैं कह रहा हूँ कि वन पे मिथाइल लगाना है, सोच के देखो, वन पे इथाइल लगाना, इसका क्या मतलब है कि जो भी आपका फ़र्स्ट कार्बन है उसका चेन और बढ़ा रहे हो, तो इसका मतलब क्या है? प्रिंसिपल चेन आप यहीं लेकर के आप उस पर ये सब्स्टिट्यूएंट काउंट करें, इसको छोड़ के आप प्रिंसिपल चेन काउंट कर रहे हो, तो लॉन्गेस्ट हुआ कहाँ? तो गलत कर रहे हो ना आप। सोचो थोड़ा सा, रुक के आप सोचिए, मैं कह रहा हूँ जो समझ में आ रहा है, आई बात समझ में? तो यहाँ पे ये जो नाम था, ये नाम है गलत, इस इस नाम का कोई कंपाउंड एग्जिस्ट नहीं करेगा बेसिकली, इस नाम में कुछ एरर है, लेकिन इसके हिसाब से जब आप पहले कंपाउंड बनाओ फिर नामकरण करो तो आपको पता चलेगा एग्जैक्टली ये कंपाउंड है क्या। आई बात समझ में? ठीक है, तो इस कंपाउंड को ऐसे लिखा जा रहा है लेकिन ये सही नहीं है, ऐसे लिखेंगे। क्लियर? वैसे ही फिर सोचो आप ये कर सकते हो आगे, आप नहीं कर सकते हो, मैं ट्राई कर लेता हूँ, आप इसका खुद पहले करो check. Two methyl two propyl hexane कह रहा है, आप बनाइए, बाद में नोट कर लेना, पहले बनाओ। Two methyl two propyl hexane, two methyl two propyl hexane. हम्म हम्म क्या है? Two methyl two propyl hexane. कितना कार्बन है बताइए? छह कार्बन है ना प्रिंसिपल चेन में, एक दो तीन चार पाँच, एक और छह।
अब ए ए नहीं लगा है तो हर कार्बन कार्बन के बीच कौन सा बॉन्ड हुआ? सिंगल बॉन्ड। इसके बाद बताओ, टू पर मिथाइल कह रहा है तो एक दो इधर से या उधर से ले लो, लेकिन हाँ ध्यान रखिएगा, एक बार अगर आपने शुरू कर दिया कि इधर से आप टू ले रहे हो तो फिर इधर से ही आपको फिर टू काउंट या थ्री जो भी दिया गया पोजीशन वो काउंट करना है। ये नहीं कि टू इधर से ले लिए, थ्री इधर से ले लिए। आई बात समझ में? फिर हो जाएगा गड़बड़, ठीक है? तो एक तो ऐसे भी ये एरर है इसमें, उसके बाद आप दूसरा एरर ऐड कर दोगे फिर हो जाएगा भयंकर कुछ, ठीक है? हाँ तो यहाँ पे टू पे क्या लगाना है? मिथाइल लगा दिया हमने भाई। टू पे ही क्या लगाना है? प्रोपाइल। तो प्रोपाइल क्या होता है? कितने कार्बन का होगा? तीन carbon, C S two, C S two और फिर क्या? सी एस थ्री। क्लियर है? आप स्ट्रेट भी रख लो, कोई दिक्कत नहीं है। अब बाकी क्या कर दो? हाइड्रोजन से बॉन्ड पूरे कर दो, तो ये क्या हो जाएगा? तीन हाइड्रोजन, इसका तो चार पूरा हो गया है, दो हाइड्रोजन यहाँ दे दो, दो यहाँ पे, दो यहाँ पे और तीन यहाँ पे। क्लियर? क्या लग रहा है इसका नामकरण किया जाए? बताओ, नंबरिंग किधर से करें? मुझे लगता है नंबरिंग यहाँ से करना चाहिए। ये रहा one two three four five six seven eight. Clear? देखो प्रिंसिपल चेन कितने कार्बन का बन गया? आठ। उसमें क्या दिख रहा है? आई बात समझ में? तो अब फोर पे एक मिथाइल आपको दिख रहा है, एक और फोर पे मिथाइल दिख रहा है, तो क्या नामकरण होना चाहिए? Four comma four di methyl और आठ कार्बन तो O C T A N E हर सिंगल वन। तो कितने लोगों का सही है? हाथ उठाइए। ठीक है, आप लोगों का सही नहीं हो रहा है? क्यों बना रहे हैं, क्या गलत हो रहा है? अरे इतना बेसिक से पढ़ाया मैंने भाई, इतना आसान आसान पढ़ाया, गजब हाल है। नोमेनक्लेचर में ये दिक्कत है, फिर ऑर्गेनिक वही हाथ धोना पड़ेगा आप लोगों को, आगे तो फिर और पल्ले नहीं पड़ेगा। ये आप लोगों को मुश्किल लग रहा, फिर क्या बोलूँ मैं अब, है ना? बहुत कमज़ोर से कमज़ोर बच्चा इसको ठीक कर लेता है। एक बार नहीं, आप दो बार पढ़ लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। नहीं आ रहा है पूछ लीजिए क्या चल रहा है, नामकरण में इतना दिक्कत। इसमें आप कोई भी आप बना सकते हो, जो भी इसमें है आप ट्राई करना, जो दिक्कत होगा आप डिस्कस करना, ठीक है? आई बात समझ में? जैसे इसमें एक बड़ा अच्छा मुझे दिख रहा है, ये फाइव नंबर, देखो क्या दिख रहा है, four dash two methyl ethyl और हेप्टेन ऐसे लिखा हुआ है, ठीक है? तो ये देखो ब्रैकेट में लिखा हुआ है ना, तो ध्यान रखना जब टू डिग्री प्रीफिक्स ब्रैकेट में लिखा हुआ ना तो समझ लेना वो कॉम्प्लेक्स है, जटिल है, थोड़ा बड़ा है। वो बड़ा वाला नामकरण में सिखा रहा था, बेसिकली ब्रैकेट उसी के लिए यूज़ करते हैं। आई बात समझ में? ठीक है, तो ट्राई करोगे क्या? करो।
इसका सही नाम बताओ अगर लिख लिया हो तो। Four propyl heptane, four propyl heptane, four propyl heptane. चलो देख लेते हैं क्या कह रहा है। फोर पे टू मिथाइल इथाइल हेप्टेन ऐसा कुछ कह रहा है, ठीक है देखते हैं क्या नाम क्या लिखा है। फोर पे और फिर यहाँ क्या लिखा, टू मिथाइल इथाइल था ना, मिथाइल इथाइल फिर ब्रैकेट बंद और क्या लिखा है, हेप्टेन है। अच्छा हेप्ट का मतलब कितना कार्बन, हेप्ट का मतलब कितना कार्बन, एक दो तीन चार पाँच छ सात, सही है। ए ए नहीं लगा है तो सबको सिंगल बॉन्ड से कनेक्ट कर दो, कर दिया हमने। और बताओ टू पर आ जाओ, सॉरी फोर पे, one two three four, four पे आ जाइए। क्या लगाना है, टू मिथाइल इथाइल। देखो यहाँ पे दो कार्बन का चेन आएगा, आएगा, और ये होगा एक नंबर और ये होगा दो नंबर, नहीं दे रहा है। तो ये कह रहा है कि दो कार्बन का चेन है और इसमें कह रहा है कि टू पर क्या लगा दो, मिथाइल। तो ये वन, ये टू, और फिर इसमें क्या कह रहा है, मिथाइल लगा दो। बोलिए समझ में आ रहा है? जैसा ये कह रहा है पहले वैसे मैं कर रहा हूं, इसमें कोई दिक्कत है तो बोलो। ऐसा कितने लोगों ने किया, हाथ उठाओ। ठीक है। अच्छा सोच के देखो, अगर यहाँ वन मिथाइल इथाइल होता तब क्या करते? थोड़ी सी जानकारी के लिए बस। यहाँ क्या लिखते, कार्बन, और लिखते कार्बन की नहीं, अरे एक और लिखते भाई। और मिथाइल कहाँ लगाते हैं? अरे यहाँ लगाते, वहीं पे कहाँ से, हाँ वहीं पे, यहीं पे कर करके तो आप लोग हमेशा सही हो जाते हैं, हैं गजब वाले ना। चलो कोई नहीं, ठीक है ठीक है। तो इसका बस ध्यान रखना थोड़ा सा। कह रहा है टू मिथाइल इथाइल, तो पहले दो कार्बन था तो ये दो कार्बन, फिर टू पे ही कह रहा है मिथाइल, तो ये वन होता, ये वन डैश होता, ये टू डैश होता, तो यहाँ पे ये कह रहा है मिथाइल लगा दो, और तो कुछ कह नहीं रहा है बाकी। हाँ तो अब क्या लगाना, अब कुछ और लगाना है क्या? हो गया भाई, अभी भी बचा है क्या कुछ? अब नहीं बचा है।
बाकी बात आप हाइड्रोजन से बॉन्ड पूरा करो। ये हो जाएगा C H two C H two ये C H C H two C H two C H three ये आपका C H two C H two C H three चलो पेरेंट चेन सेलेक्ट करो भाई। पेरेंट चेन सेलेक्ट करो। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात ही आ रहा है। हाँ? तो कोई नहीं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। ऐसे भी सात है, ऐसे भी सात है, ऐसे भी सात है। और कोई भी लेंगे तो साइड चेन एक ही बच रहा है। ठीक है फिर, कोई भी ले लेते हैं। कोई भी ले रहे हैं तो कोई भी। One, two, three, four, five, six, seven. सीधा वाला ही कर लेते हैं, क्या दिक्कत है? ठीक है। अब किसी को लग रहा हो कि सर मैंने ऐसे लेके ऐसे घूम गया और मेरा गलत हो गया क्या? नहीं भाई, तुम इसको पकड़ के थोड़ा टाइट कर दो, तुम्हारा ऐसे सीधा हो जाएगा, बीच में ऐसे निकला हुआ दिखेगा। मेरा ऐसे सीधा है, बीच में ऐसे निकला हुआ दिख रहा है, क्या दिक्कत? नहीं आ रहा समझ में। तो वही चीज़ है। हाँ बोलिए। हम्म फोर के नीचे सी एच टू हाँ। हाँ टू मिथाइल इथाइल। हाँ तो मतलब यहाँ डैश नहीं लगाया है। हाँ टू डैश। आपको ये बात क्यों नहीं लग रहा है? वो गलती लिखा है। फिर तुमसे करवाना पड़ेगा हमको। थोड़ा अच्छा सब छोड़ दो आप, सब छोड़ दो। मैं अब यही इसी पे पहले डिस्कस करूँगा। टू मिथाइल इथाइल। हाँ? इसमें ये वाला क्या होगा बता सकते हो? ये टू डिग्री प्रीफिक्स है, वन डिग्री प्रीफिक्स है, वर्ड रूट है, क्या है ये? ये क्या है बता सकते हो? इसमें ये क्या है, इथ क्या है बता सकते हो? वर्ड रूट है। ये क्या है? वन डिग्री सफिक्स है। आई बात समझ में? आराम आराम से, ठीक है? तो मुझे इसके जगह दो कार्बन, इथ के लिए क्या कार्बन चाहिए? सुनो सुनो, दो कार्बन चाहिए। ये तो प्रिंसिपल चेन से कनेक्ट होने आ रहा है, तो ये कार्बन नंबर वन डैश, ये carbon number two dash, clear? तो अब ये इथ के लिए दो कार्बन हमने ले लिए, क्लियर है? अब ये कह रहा है भाई दो कार्बन की चेन आपकी तो बन गई, सिंगल बॉन्ड से बनाना है तभी ये वाई लगता है अभी फिलहाल। अब कह रहा है ये दो पे मिथाइल, तो कहाँ लगाना चाहिए मिथाइल, मेरे को समझाओ आप। यहाँ लगाना चाहिए कि यहाँ लगाना चाहिए?
टू डैश पे लगाना चाहिए। अगर ये कहता वन डैश मिथाइल, मैं यहाँ लगा झट से लगाया था, वेट थोड़ी करता यार, कब का लगा चुका होता मैं। ये कह रहा है टू डैश मिथाइल तो मैं लगा रहा हूँ। आप देख रहे हो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन पहले ही बोल रहा है what what's wrong with the following names. आई बात समझ में? तो इनके साथ क्या गलत हो रहा है, कुछ तो गलत हो रहा है, है कि नहीं? उस गलती को ठीक करना है। आई बात समझ में? लेकिन पहले जिस हिसाब से कहेगा उसी हिसाब से हम चलेंगे, तभी फिर उसका नाम हम करेक्ट लिख पाएँगे। क्लियर? तो यहाँ पे क्या लगाना पड़ेगा? मिथाइल, ऐसे। अब बात समझ में आ गई उज्जवल? आई कि नहीं आई? आई? अच्छा ठीक है फिर तो, चलो संभाल लेना फिर। आते हैं। अरे भाई हट जा तू। अब बताओ नामकरण क्या होना चाहिए? मुझे लगता है आप लोगों ने सही बता दिया था, फोर प्रोपाइल हेप्टेन, सही है, फोर पे प्रोपाइल ही तो है ये। इसका नाम क्या होगा? हालाँकि इसको जब स्ट्रेट रहे तो अभी सिखा भी रहा था आपको, इसको नॉर्मल प्रोपाइल बोलो तो और अच्छा है। क्या बोलो? क्योंकि आगे मैं बताऊँगा प्रोपाइल के एक और फॉर्म होता है जो आइसो प्रोपाइल बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं? हाँ, तो आप यहाँ पे चाहो तो बोल सकते हो फोर पे नॉर्मल प्रोपाइल हेप्टेन, ठीक है। और अगर ये चिन्हित ना किया गया हो, मार्क ना किया गया हो कि नॉर्मल है आइसो है, तो आप नॉर्मल ही समझोगे। नॉर्मल, आइसो, नियो, ये सब अगर टर्शियरी सब जो भी होते नहीं बताया गया है तो आप क्या समझोगे कि वो नॉर्मल ही है। क्लियर? ठीक है, वो अंडरस्टूड होता है पहले से ही, वो रहता है समझ में कि नॉर्मल की ही बात चल रही है। तो मुझे नहीं लग रहा अब इससे कोई कॉम्प्लिकेटेड है, बाकी तो आप कर लोगे आप, है कि नहीं? ठीक है, तो अच्छे बच्चों के लिए टाइम पास होता है, और जिनका भी वीक है मैं सीधे कहूँगा कि आप आराम आराम से बनाइए। अगर आपको लग रहा है कि मेरे को दिक्कत हो रहा है तो सीधे आप जाइए थ्योरी वाला वीडियो देखिए, उसको समझिए। जहाँ नहीं समझ में आ रहा है उसको गेल गोल घेरिए और लेके आइए, सर ये नहीं समझ में आ रहा है, उस हर पॉइंट पे डिस्कशन कीजिए। बहुत भारी नहीं होगा मुझे कुछ नहीं, मैं आपको ऐसे इससे भी छोटा छोटा एग्जाम्पल दस बारह वो बॉन्ड लाइन फॉर्मूला में करके दे दूँगा, आप लिख के लाइए। एक दिन दस बीस लिखिएगा, दूसरे दिन से आपको अच्छा अच्छा आने लगेगा। कैसे नहीं आएगा? कोशिश कीजिएगा तो आ जाएगा। ठीक है, आ, ये सब कर लेते हैं थोड़ा सा, डबल बॉन्ड वाला, ट्रिपल बॉन्ड वाला, है कि नहीं? अच्छा यहाँ पे आते हैं, उससे पहले कुछ ये कर लेते हैं, ठीक है, आएँगे वापस वहाँ पे आएँगे, इसको कर लेते हैं थर्टी वन, इसमें से कुछ होमवर्क भी आपको दे दूँगा। चलो सबसे पहले प्रिंसिपल चेन सेलेक्ट किया जाए। प्रिंसिपल चेन में मल्टीपल बॉन्ड आना चाहिए, और मुझे लगता है कि अगर देखा जाए तो ये इसमें तो कोई साइड चेन भी नहीं है, तो सीधे नंबरिंग किया जाए। अच्छा मैं चाहूँगा कि आप लोग एक एक बार अपना अपने हिसाब से कर लो, फिर मैं वो करूँगा तो ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। आप फटाफट एक बार ट्राई कर लो, जल्दी जल्दी स्ट्रक्चर बनाओ, इकतीस बत्तीस तैंतीस चौंतीस लाइन से, इसमें जितने हैं सब के टोटल, और अपने हिसाब से एक बार ट्राई कर लो।
और फिर मैं जो लिखूँगा ना उस पर आप बताना कि आ, मतलब सर यहाँ पे मेरा गलती हुआ तो क्या सोच के आपने किया था, या जो डिस्कशन होगा वो कर लेंगे। एक बार आप ट्राई कर लो पहले। और ऑनलाइन वालों भैया लोग, मैं बोलता नहीं हूँ वैसे, लेकिन आप लोग वीडियो स्टॉप करके दिमाग अपना लगाना, वीडियो स्टॉप करके ट्राई कर लेना, ठीक है? क्योंकि मैं आपका टाइम बचाने के लिए बीच बीच में से बहुत सारे चीज़ें एडिट कर देता हूँ, कट कर देता हूँ, ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो, ठीक है? तो ध्यान रखिए आप। आपने ट्राई कर लिया तो बहुत बढ़िया, शुरू करते हैं सब। Thirty one, one two three four, चार कार्बन की चेन है तो होना चाहिए ब्यूट। यहाँ पे कार्बन कार्बन के बीच में एक जगह डबल बॉन्ड तो आ गया और वो वन पे है, टू और वन के बीच है, लेकिन बताया गया था किस पे काउंट होगा, वन पे। जो दो और दो मतलब ए, एक दो के बीच हो तो एक पे, दो और तीन के बीच हो तो दो पे, जो मिनिमम नंबर होगा उसी पे डबल बॉन्ड काउंट होगा उसका पोजीशन। तो but one ene E N E, कितने लोगों का सही है? ब्यूट वन इन सही है, बढ़िया। इस पे आते हैं, वन टू थ्री फोर। अब अगर देखा जाए तो इसका नामकरण हो जाएगा टू पे मिथाइल, चार कार्बन है तो हो जाएगा ब्यूट, टू पे इस बार डबल बॉन्ड है तो टू पे ene, two methyl but two ene. कितने लोगों का सही है? चलिए हाँ बोलिए। आप कह रहे हैं टू मिथाइल, ये जो टू लिख रहे हो ब्यूट के पहले, आ, एक बात बताइए, रूल में क्या है पहले? टू डिग्री प्रीफिक्स, तो इसमें साइड चेन कौन है? ये है सब्स्टिट्यूएंट मिथाइल हो गया, तो टू पर मिथाइल हो गया, ठीक। अब आते हैं प्रिंसिपल चेन में, तो प्रिंसिपल चेन के लिए क्या पहले फिर वर्ड रूट आता है, वन डिग्री प्रीफिक्स तो आएगा नहीं क्योंकि साइक्लिक तो है नहीं इसका प्रिंसिपल चेन, तो खत्म हो गया। अब आते हैं वर्ड रूट पे, तो मेन इसमें प्रिंसिपल चेन में कितने कार्बन है? चार, तो ब्यूट आ गया। अब आएगा वन डिग्री सफिक्स, तो वन डिग्री सफिक्स क्या था? कार्बन कार्बन के बीच बॉन्ड के नेचर को बताता था, तो कार्बन कार्बन के बीच अगर एक जगह डबल बॉन्ड है तो बताइए क्या लिखते थे हम लोग? ई ए नहीं, लेकिन वहाँ पे बताया गया था P one P two P three तो वन डिग्री सफिक्स के पहले देखिए पी टू लिखा हो गया होगा तो वो पोजीशन आएगा। तो वर्ड रूट के बाद पोजीशन आएगा, वर्ड रूट के पहले नहीं आएगा। तो हो जाएगा ब्यूट टू, और ये फिर क्या आता था? वही वन डिग्री सफिक्स एक डबल बॉन्ड के लिए इन आता था तो विद पोजीशन लिखा गया टू इन, यानी टू पे इन। टू और थ्री के बीच है, लेकिन टू पे काउंट होगा। और कोई कंफ्यूजन? अगर आप में से किसी ने भी नंबरिंग इधर से किया है कि सर टू से तो इधर पे भी डबल बॉन्ड आ रहा था, इधर से भी डबल बॉन्ड टू पे आ रहा था तो फिर उसके बाद आपको साइड चेन देखने चाहिए थे। आई बात समझ में? अगर इधर से आप देखोगे तो साइड चेन कितने पे आ जाएगा? दो पे आ जाएगा। लेकिन इधर से डबल बॉन्ड में तो टू पे मिल जाएगा, लेकिन साइड चेन को क्या होगा? आई बात समझ में? तो दोनों तरफ़ से डबल बॉन्ड, ध्यान सुनिए, दोनों तरफ़ से डबल बॉन्ड का पोजीशन सेम मिल रहा है, इसलिए फिर हम लोग कहाँ चले गए? साइड चेन पे। तो साइड चेन अगर कहीं होता और डबल बॉन्ड का जो नियरेस्ट लोकेशन होता तो उसको हम लोग देखते, उसी को फॉलो करते। इस पे आ जाते हैं। ये तो बिल्कुल ही सिंपल है। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच कार्बन है, पेंट लिख लो, हर जगह सिंगल बॉन्ड है तो ए नहीं, ये तो पेंटेन है। कितने लोगों का सही है? सही है? इसमें आ जाते हैं। ध्यान से देखना इसको। क्या दिख रहा है आपको? नंबरिंग इसमें वन यहाँ से होगा, टू, थ्री, फोर, फाइव। आप हो सकता है पूछे या नहीं, मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले से इसके नंबरिंग इधर से क्यों हुआ? तो पहले देख लो कि डबल बॉन्ड भी है और ट्रिपल बॉन्ड भी है। तो जो मल्टीपल बॉन्ड आपको मिल रहा है उसका लोवेस्ट लोकेंट बनाते हैं। तो इसका लोकेंट आएगा वन, इसका आएगा थ्री। इधर से अगर मैंने किया है तो, लेकिन अगर मैं इधर से करता तो ये आता वन, टू पे आता, लोकेंट बनता इसका टू और इसका क्या बनता फोर। तो टू फोर और फिर वन थ्री, तो कम कौन है? तो इधर से आप जा रहे हो तो वन कॉमा थ्री, और अगर इधर से आओगे तो क्या बनेगा टू कॉमा फोर। देख लीजिए कौन सा ये है, ऐसे लिखो टू कॉमा फोर, तो टू से तो वन कम ही है ना भाई, आई बात समझ में? तो ये लोएस्ट लोकेंट सेट है, तो इधर वाला सही होगा, उधर वाला गलत हो जाएगा। तो इसलिए अल्फाबेटिकल बाद में चेक करेंगे, पहले हम लोग किसको चेक करेंगे? लोएस्ट लोकेंट सेट। क्लियर है? आगे बढ़े क्या? चलो, तो अब बताइए क्या लिखना चाहिए? साइड चेन तो है नहीं, सीधे वर्ड रूट पे आ जाते हैं, साइक्लिक है भी नहीं, तो one two three four five, तो पाँच कार्बन के लिए क्या होता है? पेंट। सही है। अब यहाँ पे वन डिग्री सफिक्स, तो वन डिग्री सफिक्स क्या बताता है?
Nature of carbon carbon bond in principal chain. अब प्रिंसिपल चेन में कार्बन कार्बन के बीच जो बॉन्ड है वो कहीं डबल भी है और कहीं ट्रिपल भी है। क्लियर? तो सवाल है कि जो सफिक्स है विद पोजीशन यूज़ होता है तो इन दोनों के लिए हम लोग जो है वन डिग्री सफिक्स यूज़ करेंगे विद पोजीशन। लेकिन इसके लिए जो सफिक्स बताया गया था वो इन और इसके लिए आइन। याद करो, ट्रिपल, एक ट्रिपल बॉन्ड हो तो वाई एन ई, एक डबल बॉन्ड हो तो ई एन ई। याद आया? तो इसका पोजीशन कितना है? वन पे। तो वन पे क्या बोलोगे? ई एन ई। और थ्री पे आप क्या बोलोगे? वाई एन ई। खत्म। हाँ बोलिए। क्या? हाँ दोनों लिखते हैं, दोनों अलग अलग है तो फिर लिखना पड़ेगा। ये डबल बॉन्ड है और ये ट्रिपल बॉन्ड है, तो इसके लिए इन लिखना पड़ेगा, इसके लिए आइन लिखना पड़ेगा। आप कुछ सवालों के जवाब ऐसे भी प्राप्त कर सकते हैं कि आपके मन में आ रहा है दोनों लिखना जरूरी है कि नहीं, तो मत लिखिए और फिर वापस नहीं लिख के फिर स्ट्रक्चर बनाइए, देखिए ये बन जाता है कि नहीं बन जाता है। आप नहीं लिखेंगे और स्ट्रक्चर बनाएँगे तो सिर्फ वन इन लिखिएगा तो आप सिर्फ डबल बॉन्ड दिखा पाएँगे, ट्रिपल बॉन्ड ला ही नहीं पाएँगे। सिर्फ वन आइन थ्री आइन दिखाएँगे तो आप सिर्फ ट्रिपल बॉन्ड बना पाएँगे, उसके अंदर डबल बॉन्ड नहीं दिखा पाएँगे। तो है तरीका हमारे पास, बस टाइम देने आना चाहिए। क्लियर? आगे बढ़े। हाँ, नाम लिखते वक्त ये ध्यान रखिएगा अल्फाबेटिकल ऑर्डर का, तो ई पहले आता है वाई बाद में आता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, आई बात समझ में? ठीक है, चलो यहाँ आ जाए। बताइए इसमें नंबरिंग किधर से किया जाए? इधर से, वही lowest locant set, one two three four five, सही है। अगर उधर से करते तो क्या होता? ये वन टू पे आता और ये कहाँ आता? फोर पे आता। तो हाँ आई बात समझ में, लोएस्ट नहीं बन पाता। तो अब बताओ क्या करेंगे, नाम बोलो, कितने कार्बन है? पाँच। तो बोलिए पेंट, क्या बोलोगे? पेंट। और बोलो, वन पे आइन है और थ्री पे इन है, लेकिन अल्फाबेटिकल लिखो तो थ्री इन वन पे आइन, ऐसे। क्लियर? देखो हर छोटी छोटी चीज़ों को ठीक करो, हो सकता है कहीं कुछ एरर हो, उसको धीरे धीरे आप ठीक कर लो, उसके बाद सीख जाओगे। अरे बोल तो रहा हूँ कि ये ऐसा चीज़ है कि आप मतलब घर में कोई छोटा भाई बहन हो ना टेंथ क्लास का, तो उसको आराम आराम से रोज एक एक रूल समझाओ और सिखा सकते हो उसको। ये इतना आसान होता है, है कि नहीं? अरे मेरे भाई ये नहीं है, हाँ छोटका है ये नहीं कि हम समझाएँ। चलो।
आगे बढ़ेंगे हाँ? हम्म इसमें बताइए अब किधर से करेंगे। तो पहले वही लोकेंट का सेट बनाओ। तो अगर मैं इधर से नंबरिंग करूँ तो ये वन होगा, ये टू, ये थ्री और ये फोर और ये फाइव। तो अगर मैं इधर से करूँ तो सेट बन रहा है, एक डबल वन हमको वन पे मिल रहा है और फिर कहाँ मिल रहा है? फोर पे। अगर मैं उधर से आ जाऊँ तो वन पे ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव। तो इधर से मैं आ रहा हूँ तो मुझे क्या मिल रहा है? वन पे और फाइव पे। तो sorry sorry one comma four. इधर से भी हमको मिल रहा है वन कॉमा फोर, इधर से भी वन कॉमा फोर। तो जब भी दोनों तरफ़ से लोकेंट अगर क्या आने लगे तो क्या देखते हैं? अल्फाबेटिकल ऑर्डर। क्या देखते हैं? अल्फाबेटिकल ऑर्डर। इसको कई लोग ऐसे भी याद रखते हैं कि अगर दोनों तरफ़ से डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड का सेम सेट आने लगे तो आप पहले डबल बॉन्ड को करो, फिर ट्रिपल बॉन्ड को करो, या पहले इन को या फिर आइन को। लेकिन जो मैंने तरीका बताया उसको आप पकड़ के बैठिए, एकदम उससे कहीं गलती नहीं होगा, बस तो उसको रिवाइज करते रहो, अल्फाबेटिकल पकड़ो। अब बताओ कि डबल बॉन्ड का नाम लिखने आते हो तो क्या करते हो? ई एन ई और ट्रिपल बॉन्ड का वाई एन ई। तो दोनों तरफ़ से अगर सेट आपका वन फोर वन फोर आ रहा है तो ई पहले आएगा, वाई बाद में आएगा, तो नंबरिंग किधर से करना है? इधर से करना है। आई बात समझ में? तो ये वाला सही है। क्लियर? तो अब बताइए नामकरण क्या होना चाहिए? बोलिए बोलिए, क्या लिखा जाए? हाँ बोलिए। पेंट, पेंट कर दीजिए आप लोग थोड़ा सा। Pent one ene four yne. Clear? यहाँ तक क्लियर है? क्या किया जाए, ये बताया जाए या छोड़ दिया जाए? हाँ? अभी तक का सबसे इंटरेस्टिंग यही है। हाँ, कोई भी लोग एक डबल बॉन्ड वाला छूट ही जाएगा। हाँ सही है ना? देखो सही से। हाँ चलिए देखा जाए। आइए थर्टी सेवन पे। सबसे पहले प्रिंसिपल चेन। तो प्रिंसिपल चेन का क्या तरीका है रूल लेने का, बताओ। पहला कंडीशन क्या है बॉस? सबसे ज्यादा फंक्शनल ग्रुप आना चाहिए। क्या इसमें कहीं कोई फंक्शनल ग्रुप दिख रहा है? टेबल वाला याद होगा नहीं है? और बताओ, मल्टीपल बॉन्ड्स खूब दिख रहा है, है कि नहीं? तो मल्टीपल बॉन्ड्स कोशिश ये करना होता है कि जितना अधिक से अधिक आपके प्रिंसिपल चेन में आ जाए, जिसको सोचो वो मैक्सिमम सोचना है कि अधिक से अधिक हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे अगर हम लोग सोचें कि एक, दो, तीन, चार, पाँच छः अगर इसको हम लोग लेने की कोशिश करें तो इसमें डबल वन दो आ जाएगा। अगर ऐसे हम लोग लें तो इसमें भी दो आएगा। अगर ऐसे हम लोग लें तो ऐसे भी दो आएगा। तो कैसे भी करके हम लोग अगर एक प्रिंसिपल चेन सेलेक्ट करते हैं तो दो ही मल्टीपल बॉन्ड आ रहे हैं। तीसरा तो आ नहीं रहा, एक छूटेगा ही छूटेगा। अच्छा जब ये हो गया तो इसके बाद किस पे जाते हैं? लेंथ पे जाते हैं। तो दो आ रहे हैं, इसके साथ हमको लेंथ पे अब केयर करना है। तो अगर मैं इसको लूँ one two three four five तो इससे ज़्यादा बेटर है one two three four five six. आई बात समझ में? या one two three four five six. तो या तो मैं ये वाला प्रिंसिपल चेन ले सकता हूँ, या फिर मैं ये वाला प्रिंसिपल चेन ले सकता हूँ। पहले ये क्लियर होना चाहिए। क्लियर है? चलो तो अब हम लोगों ने डिसाइड कर लिया कि आज के बाद इस कंपाउंड में हम लोगों का जो प्रिंसिपल चेन होगा वो हम लोगों का ये वाला होगा। हमने डिसाइड कर लिया ये हमारा प्रिंसिपल चेन है। अब आते हैं नंबरिंग पे। तो नंबरिंग किधर से करते हैं बताओ? बोलो बोलो। जिधर से क्या नज़दीक हो? फंक्शनल ग्रुप तो है ही नहीं। मल्टीपल बॉन्ड है वो तो लोएस्ट लोकेंट सेट बनाइए। तो one two three four five इधर से आओगे तो कहाँ मिल रहा है? वन पे और फाइव पे। इधर से आओ तो वन पे टू थ्री फोर फाइव तो इधर से वन फाइव इधर से वन फाइव अब जो डबल बॉन्ड दोनों मिल रहा है, उसका जो लोएस्ट लोकेंट सेट है वो भी दोनों तरफ़ से सेम आ रहा है। ठीक है? आई बात समझ में? तो अब क्या करेंगे? साइड चेन देख लो आप। यही देखना था ना कि साइड चेन किधर से नज़दीक पड़ रहा है। तो बताओ क्या करें? इधर से बेटर होगा, कर लेते हैं फिर। चलो, आप ही का कहना मान लेते हैं। One, two, three, four, five और ये सिक्स। क्लियर? अब आते हैं नामकरण। नंबरिंग हो गया तो सीधे आप नामकरण पे आ जाओ आप। अब नामकरण में सबसे पहले किसका नाम लिखते हैं? साइड चेन का। साइड चेन के लिए क्या यूज़ होता है? साइड चेन के लिए क्या? टू डिग्री प्रीफिक्स सोच रहे हैं आप लोग। साइड चेन के लिए क्या यूज़ होता है? टू डिग्री प्रीफिक्स। तो ये आपका साइड चेन है। अच्छा सोच के देखो ये डबल बॉन्ड नहीं होता यहाँ पे तो C S two C S three होता ना, तो ये इथाइल हो जाता। ठीक, तो कुछ नहीं करना है। यहाँ पे मैंने बताया था कि जब भी आपको कॉम्प्लेक्स मिले, क्या मिले? जब भी आपको कॉम्प्लेक्स मिले तो मेन चेन से जो पहला कार्बन अटैच होगा उसको पहले वन नंबर दे देना, ठीक है? तो वन डैश भी लगा सकते हो, वन भी रख सकते हो। चलो डैश कर ही देता हूँ। ये कितना हो जाएगा? टू डैश। क्लियर? अब ये कितने नंबर कार्बन पे कनेक्ट है पहले देख लो। ये जो पूरा जो हिस्सा है वो कितने नंबर पे है? थ्री पे है। तो आप इसको पोजीशन के साथ लिखते हो टू डिग्री प्रीफिक्स, तो मैं लिख रहा हूं यहाँ पे, कहाँ लिख रहा हूँ?
कहाँ लिख रहे हैं मास्टर आप? चलो, मैं लिख रहा हूँ थ्री पे भाई है कुछ, क्या है देख लेता हूँ। वन डैश टू डैश तो इसमें कोई सब्स्टिट्यूएंट आपको दिख रहा है? मतलब सब्स्टिट्यूएंट का भी कोई सब्स्टिट्यूएंट दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। तो सब्स्टिट्यूएंट का भी सब्स्टिट्यूएंट नहीं दिख रहा है तो सीधे उसके प्रिंसिपल चेन पे आ जाओगे। सीधे उसके प्रिंसिपल चेन पे आ गए तो इसमें कितने कार्बन आपको दिख रहे हैं? दो। तो दो कार्बन के लिए वर्ड रूट क्या इस्तेमाल होता है? आराम आराम से, नहीं तो बुरे फंसोगे। तो आप क्या लिखोगे? इथ लिख दिया मैंने। अब सुनो, अगर ये डबल बॉन्ड नहीं होता तो वाई एल लगा देते इथाइल काम खत्म। क्योंकि मैंने बताया था, वन डिग्री सफिक्स ऐसे केस में क्या लगाना है? वाई एल लगा दो, वर्ड रूट के जस्ट बाद, ठीक? लेकिन अभी क्या है डबल बॉन्ड? अगर इसमें पूछूँ कि वन डैश और टू डैश के बीच में डबल बॉन्ड है तो डबल बॉन्ड का पोजीशन क्या माना जाएगा? वन डैश माना जाएगा। क्या माना जाएगा? वन डैश माना जाएगा। तो मैं लिखूँगा इथ वन डैश और क्या लिखूँगा? इन ई एन लिखूँगा ऐसे, सोच के देखो। क्लियर? कोई दिक्कत? अब ये जो आपका जो मतलब साइड चेन है, ये पेरेंट चेन से जो जुड़ा है, इसका नेचर क्या है? सिंगल बॉन्ड है या डबल बॉन्ड है? सिंगल बॉन्ड है। तो अभी आपको जो है सो कि मैं आगे रूल्स में लिखवा दूँगा। जब प्रिंसिपल चेन से ये जो साइड चेन सिंगल बॉन्ड से कनेक्ट हो तो आपको जो सफिक्स यूज करना है इसके लिए ये यूज करना है आपको आइल, वाई एल। जो मैंने बोला था ना, आइल यूज करो, वाई एल यूज करो। इसका रीजन ये है कि अगर पेरेंट चेन से, प्रिंसिपल चेन से सिंगल बॉन्ड से होगा तो हम लोग आइल यूज करते हैं, और यही अगर डबल बॉन्ड से होता तो अगला एक रूल आएगा आइलिडीन करके आएगा। क्या आएगा? आइलिडीन। ठीक है, तो अभी वो लिखवाऊँगा और उस पर एग्जाम्पल करेंगे तब वो आएगा, लेकिन अभी रुक जाइए। तो अभी हम लोग यहाँ पे आइल कर रहे हैं, लेकिन अभी जैसे देखो वो क्या बोलते हैं, A E I O U X Y semi vowel ऐसे कुछ होता है नहीं, तो यहाँ पे ये जो ई है आप इसको हटा सकते हो, तो क्या बन जाएगा, ये ऐसा कुछ बन जाएगा, थ्री पे इथ वन डैश इनाइल, क्या बन जाएगा, इनाइल। अच्छा एक और चीज है कि अगर डबल बॉन्ड वन डैश पे है तो आप चाहो तो इस वन डैश को भी हटा सकते हो, और आप ऐसे लिख सकते हो थ्री पे क्या, इथ इन आइल, इथिनाइल, इथिनाइल। आई बात समझ में, इथिनाइल, आई बात समझ में। अब कहानी खत्म है फिर। अगर इसका आपने नामकरण कर लिया तो फिर इसमें आ जाओ, प्रिंसिपल चेन में आ जाओ। प्रिंसिपल चेन में कितने कार्बन है, एक दो तीन चार पांच छह, तो क्या लगाओगे बताओ, इसके बाद क्या आएगा, हेक्स। इसमें देखो डबल बॉन्ड कहाँ कहाँ है, एक वन पे और एक फाइव पे है, तो लगा दो क्या, hex one comma five di ene. याद आया? और एक चीज और ध्यान रखना, सारे रूल्स पढ़ाए हैं मैंने, बस सर इसीलिए कह रहा हूँ बार बार रिवाइज करते रहना ताकि सारा डेटा समझ में आ जाए। जब मैंने ये बोला था कि वन डिग्री सफिक्स के जस्ट पहले डाई ट्राई टेट्रा आने लगे, तो ये जो आपका वर्ड रूट होता है ना, इसके जस्ट बगल में एगो ए आके जुड़ जाता है, तो ये हेक्स नहीं होगा, हेक्सा हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, हेक्सा हो जाएगा। तो आप ऐसे लिख सकते हो, आप ये लिख सकते हो, या नीचे वाला three ethynyl hexa one comma five di ene. बोलिए कितने लोगों को समझ में आया? हाथ उठाओ, कोई दिक्कत? देखो देखो एक मैं आपको और यहाँ पे प्रैक्टिस करा देता हूं, सुनना ध्यान से, ठीक है? आई बात समझ में? ठीक है। तो अब आप क्या कर सकते हो बताओ, कोई भी ले सकते हो। हो सकता है ना कई लोगों के भी दिमाग में पोजीशन को लेकर थोड़ा अल्टर आ रहा हो कि उसका पोजीशन पहले भाई नंबरिंग में देखते हैं, वो प्रिंसिपल चेन सेलेक्ट करने के लिए वो नहीं देखते हैं। अब न, आप क्या करोगे, अब नंबरिंग पे मान लो मैंने इसको प्रिंसिपल चेन बोल दिया, ये प्रिंसिपल चेन है, करो नंबरिंग किधर से करना चाहोगे, one two three four five six, इधर से one two three four five six, locant same ही आ रहा है, one two three four, one two three four, किधर से भी कर लो सही ही है। मैं आपको सिखाना क्या चाहता हूं बताओ, सिखाना बस ये चाहता था कि साइड चेन में अगर डबल बॉन्ड आ रहा है तो उसका नामकरण कैसे करेंगे, तो ये कैसे करोगे बताओ। सबसे पहले तो यही करना है, तो फोर पे है तो फोर पे लिखो, क्या लिखोगे? अब इससे जो पहला कार्बन जुड़ा होता है उसको वन डैश बोलते हो, इसको टू डैश बोलोगे, ये आप थ्री डैश बोलोगे, बोलोगे नहीं बोलोगे? अब बताओ तीन कार्बन वो भी स्ट्रेट चेन का है तो उसके लिए क्या लिखोगे आप? अरे बोल भाई, प्रोप लिखोगे, प्रोप लिखोगे ना भाई। उसके बाद बताओ वर्ड रूट के बाद क्या आता है, वर्ड रूट के बाद क्या आता है, तो इसके वन डिग्री सफिक्स क्या होंगे? हाँ बोलो, very good, two two dash ene. समझ में आया? और ये जो साइड चेन है ये मेन चेन से सिंगल बॉन्ड से कनेक्ट है डबल बॉन्ड से? अगर सिंगल बॉन्ड से तो वाई एल, और अगर ये वाई है तो इस ई को हटा देना। ये समझ में आया? तो अब पढ़ो, समझ में आया? तो क्या लिखेंगे, प्रोप टू डैश इनाइल। नहीं समझ में आया? आया? ठीक है, तो मुझे लगता है कि आपको ये वाला आ गया होगा और इसके हिसाब से ये आप बना लेंगे आप।
क्योंकि अगर आप इसको लोगे तो इधर एक छूटेगा, इधर एक छूटेगा, दो लोगे दो छूट जाएँगे। लेकिन अच्छी बात क्या है कि जो है दोनों, वो दोनों क्या है? सेम है। तो क्या करना रहेगा बताओ? एक लिखोगे, उसके पहले क्या लगा दोगे? डाई लगा दोगे। आई बात समझ में? ठीक है? हाँ और ये मत भूलिएगा कि जब भी आप नामकरण कर रहे हो तो उसमें ये चीज़ ध्यान रखना कि जब भी दो आए ना, वन डिग्री सफिक्स के पहले ये डाई, ट्राई, टेट्रा आए, ये जो वर्ड रूट है उसके साथ एक अल्फ़ाबेट ऐड करना है और वो कौन सा? ए। ये नहीं भूलना है। ठीक है? रूल्स बहुत सारे हैं, लिख लिख करके ही आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो ये होमवर्क में रहेगा कल के लिए थर्टी नाइन से लेकर के ये फोर्टी फाइव तक और ये सब फिफ्टी तक, इसके आगे यहाँ से नहीं, ये अगले क्लास में। फिफ्टी तक आपका ये होमवर्क है। यहाँ तक जो है सो कि आप कल कंप्लीट करके आएँगे, ट्राई करके आना। और अब इसके बाद मैं आपसे यही कह सकता हूँ कि ये सारे के सारे क्वेश्चन अब आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है? तो फिफ्टी तक वो ट्राई कर लेना, उसके बाद आप ये ट्राई करोगे और फिर इसके बाद ये ट्राई करोगे, इतना करके आना है आपको। तो ज़्यादा नहीं हो गया ना? इतना आपको ट्राई करके आना है।